आपका स्वागत है मेरे यूटीब चैनल मार अगर सब्सक्राइब और मैं हूनितियश और दोस्तों मैं आज बात कर रहा हूं विंडोस 10 के बारे में विंडोस अगर बात कर लें विंडोस के स्पेच्पिकली तो विंडोस ने बहुत लंबी जरनी तया किया और उसमें बहुत सारे फीचर्स एड़ की हैं रेगुलरली जहां तक बात कर लोई विंडोस 7 के तो विंडोस 7 मुझे बहुत पसंद था विंडोस 8 मैंने इंस्टॉल करा मुझे पसंद नहीं आ है मैंने अगें स्विच कर लिया था विंडोस 7 के बाद लेकिन जब विंडोस 10 आए तो मुझे काफी अच्छा लगा उसमें बहुत सारी फीचर्स थी जो विंडोस 7 में थी और काफी आप 15 कीबष सोटकर्स बताऊंगा जो कि आम तौर पर आप नॉर्मल जो माउस से ओवर करके भी आप उसे एकसेस नहीं कर सकते हो अब कुस सेटिंग तो आप मौस से कर सकते हो इंडोस काफी फॉस्ट हो जाएगा तो टोटल ऐसी 15 कीबष सोटकर्स मैं बताने वाला हूँ तो सबसे पहला keyboard shortcut है जो मैं start कर रहा हूँ emoji जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप स्मार्टफोन में regularly इसे यूज करते हैं बट जो windows में है आपको बहुत आसानी से नहीं मिलता है लेकिन क्या आपको पता है ये windows में already integrate किया हुआ है उसका एक windows shortcut है आपको क्या करना होगा windows plus dot या full stop जो बटन को करते हैं तो windows plus dot को अगर एक साथ क्लिक करेंगा तो आपके पास emoji open हो जाएगा एक emoji box open होगा और वो आप कहीं पर भी open कर सकते हैं लाइक आप word file में यूज कर रहे हैं कहीं website में wave address डालें वहाँ पर आपको simply cursor ले जाना है वहाँ पर windows plus dot क्लिक करना है आपका emoji box open हो जाएगा आप mouse से उसे select कर ले जो भी आपको अच्छा लगे second जो keyboard shortcut है इसमें आप जो clipboard history है आप find out कर सकते हैं लोगा आब बहुत बार क्या होता है कि आ आपको यह बरा कोई fail लिख रहे हैं या बहुतषी में अगर लास्ट दीन चाहर हिस्तिरी अगर find out करनी है तो उसका भी एक solution है उसका shortcut है windows plus B इसमें आपको total last 25 जो आपने copy किये थे clipboard में वो सारे save रहते हैं तो अगर आप 25 step पहले आपने कुछ चीज copy करा था वो भी आपके history में save रहता है ना बहुत कमाल की बाद आप वहां से जाके simply उसे click करना है आपको और वहां से आप अपनी history को copy कर सकते हैं बहुत बार आप windows use करते हैं तो आपके कोई program होता है कोई setting होता है जो कि आपके display driver से conflict करता है तो आपका display उतना अच्छे से नहीं काम करता है तो बहुत बार आपको उसके reset करने के ज़रत होती है तो reset करने के लिए एक बहुत अच्छा keyboard shortcut है windows control shift plus b यह automatically आपके जो display driver है उसको reset कर देगा उसकी original position में ला देगा तो आपका जो conflict है वो उस time के लिए बंद हो जाएगा और जो fourth keyboard shortcut है यह भी काफी unique है हम जो frequently programs use करते हैं उसको हम task park में रखते है जनरली मैं तो ही करता हूँ कि जो भी मैं program regularly use करता है उसको अपने task park में रखता हूँ तो आप उसे click करते है तो open हो जाता है लेकिन वहां पर आपने notice कि रहा होगा कि यहां पर अगर आपको administrator access से open करना है तो उसका कोई shortcut नहीं रहता है सकते हो जो 5th shortcut है इसमें आपको advanced window open करने का option मिल जाता है इसमें आपको simply click करना है Windows plus X तो आपका advanced option open हो जाएगा वहां पर आप control panel में windows cell में जा सकते हैं अब बहुत सारी features होती है जो कि आप advanced user है तो इससे access कर सकते हो और जो 6th shortcut की है इसमें अगर आपको notification access करना है तो उसके यह बहुत अच्छा option है Windows plus A click करना है simply आपका जो notification panel है वो open हो जाएगा next अगर आपके पास wireless accessory आप regularly उसे connect or disconnect करते है तो उसका बहुत अच्छा option है यहां पर आपको setting में जाने के जोड़त ही नहीं परेगी simply आपको Windows plus key करना के for connect simply इसे याद रखो Windows key करो वहां पर आपको एक आप मेरी तरह अगर multitasker हो तो Windows में suppose कोई एक प्रोग्राम है उसका different Windows आपने open कर रखा है like word को ही ले लो या कोई sticky Windows को ही ले लो तो वहां पर 4-5 आपने उसी का Windows open कर रखा है और आपको quickly switch करना है उस सारे में तो उसको आपको क्या करते है आप माउस में जाते है और क्लिक कर आपको जितना बार आप माउस से क्लिक करोगे लेफ्ट क्लिक तो उतना बार आपका Windows स्विच होता रहेगा तो आप अपने जो मंच है Windows में quickly switch कर सकते हो अब आप लोग को सबको तो पता ही होगा कि अगर आप Windows की screenshot लेना चाहते हो तो simply Windows plus print screen और simply print screen प्रेस कर देतो और आपक Windows का screenshot हो जाता है बाट डिकत क्या है कि वहाँ पर आपको edit करना पड़ता है क्योंकि आपको सारा Windows चाहिए कुछ एक स्पेस्पिक सेक्शन चाहिए होता है तो उसके लिए अपको edit करना पड़ता है तो इसका भी एक अच्छा solution है इसमें एक program है already तो उसको access करना होता है आपक like snipping tool में आप यूज करते हो तो कोई एक area select कर दो वह automatic आपका clipboard में save हो जाएगा आप उसे save कर सकते हो दूसरा option है कि आपको ये free from transformation कर सकते हो like आप कोई पिन से कोई एक specific area कैसा भी आपका shape का आप उसमें select कर सकते हो आगे उसको आप shape कर सकते हो a third option या fourth option है कि आप full screen को edit कर स सकते हो like print screen में आप करते हो kotana kotana तो नाम सुना ही होगा लेकिन मैं उसका बहुत बड़ा फैन नहीं हूँ अगर आप उसे frequently use करते हैं तो उसको बुलाने का बहुत आसान तरीका है windows plus c c for kotana आपको याद रहे गाई बट लिकत क्या है कि ये setting में जाकर आपको enable करना होगा by default य इनेबल नहीं रहता है तो इसमें कि अगर ना आपको पहले जाना है setting में वहाँ पर आपको जाना है kotana में and then आपको करना है keyboard shortcut तो जैसे ही आप उसे enable करेंगे वह आपका shortcut enable हो जाए उसके बाद आप windows c click करके आप उसे access कर सकते हो असानी से अब windows setting में जाने का भी एक shortcut तरीका है और इसे हम कैसे miss कर सकते हैं तो windows प्लस आई आप click करोगा simply आप windows की setting में जा सकते हो अब जहां तक हम बात करें इंडियान में gaming experience की तो gaming बहुत तीजी से इंडिया में बर रहा है क्योंकि internet आचुका है और internet बूम पर है सेम उसके साथ ही साथ गेम भी बूम पर चल रहा है तो हमारे यहां बहुत सारे ऐसी चैनल बन गई है बहुत सारे ऐसे लोग है जो से स्टीमिंग करते हैं या उसे रिकोर्ड करके अप्लोड करते हैं YouTube में तो ऐसे में आपके लिए windows ने भी एक ऐसा सौर्ट कट की या मतलब ऐसी setting डाल दी है जिसके थुरू आप अपना जोगी गेम खेल रहे हैं उस टाइम आप उसकी रिकोर्डिंग कर सकते हैं और विट इसकी माइक्रोफोन के साथ जो डिफल्ट माइक्रोफोन है उसके साथ आप इसकी रिकोर्डिंग कर सकते हैं इसका सौर्ट कट है Windows प्लस Alt प्लस R उसके बाद आपकी recording automatic start हो जाएगे लेकिन ये enable तभी होगा जब आप कोई game खेल रहे होगा और windows उसे detect कर लेगा अब ये जो next जो shortcut की है ये उन लोग के लिए जो regularly कुछ लिखते हैं typing करते हैं, articles लिखते हैं या किसी paper वगिरा के लिए research paper के लिखते हैं इसमें क्या होता है, बहुत बार क्या होता है आप कुछ चीजे लिख रहे हो और उसे delete कर देते हो बट अगेन आपको undo करना होता है लेकिन undo करने का बहुत बार कोई option आपको shortcut की मिलता नहीं है तो उसका एक shortcut बहुत अच्छा shortcut की है Ctrl Y, Ctrl Z से तो redo कर सकते हैं Ctrl Y से आप इसे undo कर सकते हो और यह आप blogging अगर करते हैं वहाँ पर भी आप यूज कर सकते हो या word file या कोई text editor वहाँ भी आप सेम चीज यूटलाइज कर सकते हो Windows mostly जो भी आप Windows में यूज करते हैं वहाँ पर आप इसे यूज कर सकते हो यह उनके लिए हैं जो writing skill मतलब writing करते हैं तो इसमें क्या होता है कि writing आप करतो रहे हो लेकिन हर चीज आप लिखते नहीं हो बहुत सारे जो data होता है कुछ context होता है कहीं से आप copy और यहाँ पर paste करते हो बट आपको क्या है ना formatting सेम रखनी होती है तो क्या करोगे वहाँ से आपको copy करना है और paste करने से माए Ctrl-Shift-V आपको click करना है automatically आपका जो format आपके file में लिखा जा रहा है उसी format में वो जो आपका data है copy हो जाएगा तो आपको कोई editing करने के दिक्कत नहीं होगी और यह last keyboard shortcut है इसमें आपको अगर calendar ओपन करना है quickly तो उसके लिए एक option है Windows plus Ctrl plus D अगर आपको frequently reminder set करना होता है तो यह बहुत अच्छा shortcut है आपके लिए I hope आपको सारे settings समझ में आई होगी मैंने video करके भी दिखाया था कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आई फिर भी बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें problem हो जाती है तो आप comment में comment करके पूछ सकते हैं कि कैसे करना है इसे अगर आपको कोई और नया shortcuts या इसके जो extension video चाहिए मतलब part 2 वगेड़ा चाहिए अगर आपको और तरह बहुत सारे keyword shortcuts और भी होते है मैंने केवल नया features जो था उसे बताया था और भी बहुत सारे hidden features होते हैं तो अगर आपको एक special वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप comment कर सकते हैं अगर मुझे लगा कि बहुत सारे लोग चाहते हैं तो मैं उसके लिए अगले वीडियो बनाऊंगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना नहीं लगती है तो ढिसलाइक कर देना अगर अच्छी लगती है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर देना अपने दोस्तों में शीर कर देना और मैं मिलता हूँ आपको अगली ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक लिए धन्यवाद बाबाई एंज जय हिंद